हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GK Tracker पे। देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य अध्ययन के MCQs के बारे में, ठीक है। 30 महत्वपूर्ण MCQs को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, दिल्ली के किस सुल्तान ने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी? तो लौह और रक्त की नीति अपनाने वाला सुल्तान था बलबन, ठीक है। बलबन से इंपॉर्टेंट कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि महत्वपूर्ण है। पहली चीज़ कि बलबन जो था, इसने जो तुर्क चहलगानी था, जिसका गठन किसने किया था, इल्तुतमिश ने 40 सरदारों का एक दल बनाया था, उसका विनाश करने वाला सुल्तान कौन था? वो बलबन था, ठीक है। और इसी ने सजदा और पाबोस की जो प्रथाएं थी वो भी इसी ने शुरू कराई थी। जो फारसी त्यौहार था नवरोज़, उसकी शुरुआत भी बलबन ने ही करवाई थी। और अपने विरोधियों का दमन करने के लिए इसने कौन सी नीति अपनाई थी? लौह और रक्त की नीति, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। अगला है, सरकार न्यूनतम समर्पित कीमत की घोषणा कब करती है? न्यूनतम समर्पित कीमत यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी। तो सरकार द्वारा एमएसपी की घोषणा फसल की बुआई से पहले की जाती है, ठीक है। आपको ये ध्यान में रखना है, कटाई के पहले नहीं, बुआई से भी पहले सरकार एमएसपी की घोषणा कर देती है। तीसरा प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा कौन सा एक्ट पारित किया गया था जिसके द्वारा सरकार की आलोचना करने वालों को चुप कराया जाता था? तो ये एक्ट आया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये आया था 1878 में, ठीक है। कौन था उस समय भारत का जो governor जनरल था, ये वाइसराय था उस समय, तो 878 में वाइसराय था, तो इस समय भारत का वाइसराय था लॉर्ड लिटन, ठीक है। तो इसने एक वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया था। तो कोई भी जो समाचार पत्र था, जो भी राष्ट्रवादी होता था विशेषकर, उसके ऊपर ये प्रतिबंध लगा देते थे, ठीक है, इस एक्ट के द्वारा। एक पूछा जाता है आपसे कि किस समाचार पत्र ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया था, तो वो था पायनियर, ठीक है। पायनियर एक समाचार पत्र था जिसने इस एक्ट का समर्थन किया था। चौथा प्रश्न है, रजिया सुल्तान किस शासक की पुत्री थी? तो रजिया सुल्तान दिल्ली की एकमात्र महिला शासिका थी, ठीक है। ये इल्तुतमिश की पुत्री थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इल्तुतमिश को ही दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ठीक है। वैसे संस्थापक किसको बोला जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को, लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन था? इल्तुतमिश। अगला है, सूर्य निम्न में से किसका एक उदाहरण है? तो सूरज क्या है? सूरज एक प्रकार का तारा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला है, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? तो आउटपुट डिवाइस से संबंधित क्वेश्चन बनते हैं आउटपुट इनपुट डिवाइसेस से, तो इनमें से आउटपुट डिवाइस है प्रिंटर। किस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है? तो ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है सूर्य मंदिर, जो कि कोणार्क में स्थित है, ठीक है। बीसीसीआई लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला कौन है? तो बीसीसीआई का ये जो लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार है, इसे प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन है? शांता रंगास्वामी।
जब संसद सत्र में होता है तो सबसे पहले कौन सा काल शुरू होता है? तो देखिए प्रश्न काल से संसद की शुरुआत होती है। संसद के सत्र की शुरुआत किससे होती है? प्रश्न काल से। अगला है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो आपको पता होगा जब फोटोसिंथेसिस करता है पौधा तो उसके दौरान ऑक्सीजन निकलती है, ऑक्सीजन का उत्सर्जन होता है, तो इसका स्रोत क्या होता है? वाटर, ठीक है, जल के थ्रू यहाँ पर ऑक्सीजन निकलती है। अगला है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो ब्लड ग्रुप की बता, बात हो रही है यहाँ पर, तो ब्लड ग्रुप की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। कोलम किस राज्य की पारंपरिक लोक कला है? तो कोलम क्या है? एक लोक कला है। किस राज्य की है यह लोक कला? यह है ऑप्शन बी, केरल की। जीवन के अधिकार के अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में और कौन सा अधिकार दिया गया है? तो जीवन का अधिकार तो दिया गया है 21 में, इसके अलावा कौन सा दिया गया है? ऑप्शन सी, भोजन का अधिकार। चौरी चौरा की घटना किस वर्ष हुई थी? तो ये घटना हुई थी 1922 में, ठीक है। ये प्लेस कहाँ स्थित है? ये यूपी में स्थित है। यहाँ पर 22, कम से कम 22 या 20 पुलिसकर्मियों को जिंदा यहाँ पर जो भीड़ थी उसने जला दिया था और इसी घटना के बाद महात्मा गांधी ने जो असहयोग आंदोलन था वो वापस ले लिया था, ठीक है। अगला है, अमेज़न नदी किस महाद्वीप से होकर गुजरती है? तो अमेज़न नदी बहती है दक्षिणी अमेरिका में। एक कोशिका के नाभिक की खोज किसने की थी? तो यहाँ पर नाभिक यानी कि न्यूक्लियस की बात हो रही है कि न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। अगला है, राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? तो नेशनल पुलिस एकेडमी जो है इसकी लोकेशन है हैदराबाद में। बायोगैस में मुख्यतः पाई जाती है, तो बायोगैस में जो मुख्य मेन कंपोनेंट होता है इसका वो कौन सी गैस होती है? मीथेन इसका मेन कंपोनेंट होता है। जापानी कला इकेबाना किससे संबंधित है? तो इकेबाना का जो संबंध है वो है फूलों की सजावट से, ठीक है। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान इसकी लोकेशन कहाँ है आपको ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन बी मैसूर में इसकी लोकेशन है। अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो देखिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। अंतिम मौर्य सम्राट था बृहद्रथ, ठीक है। इसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने करके वहां पर मगध पर शुंग वंश की स्थापना वो करता है। बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता? आपको पता होगा बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हो गया था, हीनायान और महायान में, ठीक है। तो जो हीनायान धर्म के लोग होते हैं, जो हीनायान का जो अंग है इनका बौद्ध धर्म का, ये मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते, ठीक है, हीनायान। अगला है, मोहम्मद गौरी ने भारत पर पहली बार आक्रमण कब किया था? तो देखिए मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण 1175 में किया था, ठीक है। मुल्तान में इसने आक्रमण किया था, ठीक है, मुल्तान के ऊपर। उसके बाद इसने दोबारा से 1178 पे भारत पे आक्रमण करा, तब इसने गुजरात पर आक्रमण किया था, जहां पर ये भीम द्वितीय से हारा था, ठीक है। किससे हारा था? भीम द्वितीय से। और उसके बाद फाइनली ये 1191 में आता है, जब ये तराइन में युद्ध होता है, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान से ये हारता है। फिर तराइन के दूसरे युद्ध में ये पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है ग्यारह सौ बयानवे में, और फिर उसी के साथ अगले दो साल बाद ग्यारह सौ चौरानवे में ये जयचंद को भी हरा देता है, ठीक है, चंदावर के युद्ध में। तो ठीक है, तो यही था मोहम्मद गौरी। आपने इसके युद्ध याद रखने हैं, तराइन के इसके युद्ध पूछे जाते हैं, चंदावर का युद्ध पूछा जाता है, और फाइनली जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो इसी का सेनापति था, ठीक है। बारह सौ छह में इसकी मृत्यु हो जाती है और उसी के बाद ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो दिल्ली सल्तनत की स्थापना करता है। अगला है किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है जहांगीर को, ठीक है। इसके दरबार में एक मशहूर चित्रकार रहता था जिसका नाम क्या था? मंसूर, ठीक है, उस्ताद मंसूर। तो आपको पूछा जाता है मंसूर का संबंध किससे था? तो ये एक प्रसिद्ध चित्रकार था। किसके दरबार में रहता था? जहांगीर के। किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो मुगल वास्तुकला, तो यहाँ पर आपको सोचने की जरूरत ही नहीं, शाहजहां, ठीक है। किताब अल हिंद की रचना किसने की है? तो किताब अल हिंद जो है ये रचना है अल बरूनी की। ये महमूद गजनवी के साथ भारत में आया था, ठीक है, महमूद गजनी के साथ। अलाई दरवाज़ा किसका प्रवेश द्वार है? तो अलाई दरवाज़ा प्रवेश द्वार है कुतुब मीनार का, और इसका निर्माण किसने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला है बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया था? तो बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा कहा था कृष्णदेव राय को, जो कि विजयनगर साम्राज्य का राजा था, ठीक है, विजयनगर साम्राज्य का सबसे महान राजा था, ठीक है। और किस वंश से इसका संबंध था? तुलुवा वंश से इनका संबंध था, ठीक है। स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता था? तो पहला व्यक्तिगत पदक यहाँ पर बात हो रही है के डी जादव ने जीता था उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। अंतिम प्रश्न है भारत में सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? तो सही जवाब है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश को ही टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, ठीक है, बाघ प्रदेश। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे इंपॉर्टेंट तीस प्रश्न सामान्य अध्ययन के, ठीक है, थर्टी MCQs. आपका जितना स्कोर होता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.